रणतंत्र देख रहे हैं आप, क्या हाल चाल है? मैं हूं RAUNAC और ये RCB वालों कुछ तुम लोग को बोल देते हैं ना तो तुम लोग को बहुत बुरा लग जाता है, लेकिन टीम देख रहे हो अपनी टीम कहने के लायक है ये लोग। 200 का टारगेट 15 ओवर में बनवा देते हैं, फिर कोई कुछ कह दे तो बुरा लगता है कि हमारी टीम को बुरा बोल ले। अरे सोचो तुम्हारी टीम इतनी बुरी है कि बुमराह की अच्छी परफॉर्मेंस को छोड़कर तुम्हारी टीम की बुराइयां हो रही हैं, वरना बुमराह भाई ने जो बॉलिंग करी है ना उसके लिए कायदे से कम से कम आधे घंटे का स्टैंडिंग ओवेशन उनको मिलना चाहिए। याद रखिए, रोहित और हार्दिक वाले मामले में लोग बुमराह का पक्ष रखना भूल जाते हैं। रोहित को कप्तानी से हटाकर हार्दिक को कप्तानी देने में नुकसान रोहित का इतना नहीं हुआ है। रोहित तो 2-3 साल में क्रिकेट खेलना छोड़ देंगे। मुंबई की कप्तानी के असली वारिस जसप्रीत बुमराह थे, रोहित के बाद ही कप्तानी उनको मिलनी थी। कायदे से ये पूरे मामले पर अगर किसी का बुरा मानना बनता था तो वो बुमराह का, लेकिन बुमराह भाई ने अपने मुंह से एक शब्द नहीं निकाला और अपनी बॉलिंग से वैसे ही कहर, अ, बरपाना जारी रखा जैसे वो रोहित की कप्तानी में करते थे। कायदे से हार्दिक पांड्या और मुंबई के बीच जो डील हुई है ना, उसमें से आधा पैसा हार्दिक को बुमराह को दे दे, दे देना चाहिए, क्योंकि ये जो लगातार 2 मैच उन्होंने जीते हैं ना, बुमराह के बल पे ही जीते हैं। अग्री करते हो तो कमेंट करके बताना। हेलो। लेकिन उससे पहले गेम की बात कर लेते हैं। मुंबई ने टॉस जीता, पहले गेंदबाजी का फैसला किया। मुझे तो लगता है जिस तरह जादूगर की जान तोते में होती है उसी तरह RCB की जान चेस करने में है। जैसे ही उन्हें डिफेंड करने को कहा जाता है जान सूख जाती है। पहले बैटिंग करते हुए सबसे बड़ी उम्मीद विराट कोहली थे, लेकिन बुमराह ने पहला विकेट 440 वोल्ट का झटका उन्हीं को आउट करके दे दिया बेंगलुरु को। बेंगलुरु में कोहली के आउट होने का मतलब होता है आधी टीम को आउट कर देना, लेकिन कल बाकी कुछ लोगों में भी थोड़ी सी शर्म की चीज ने एंट्री करी और कप्तान फाफ डुप्लेसी ने सोचा कि मैं भी अपनी थोड़ी सैलरी जस्टिफाई कर देता हूं, इसलिए उन्होंने भी हाफ सेंचुरी मारी। साथ में रजत पाटीदार को भी इंस्पायर करते हुए उनसे भी हाफ सेंचुरी मरवाई। लेकिन कल के दिन की सबसे इंपॉर्टेंट हाफ सेंचुरी आई dinesh karthik की तरफ से। मतलब डीओ लगाने पर टीवी एड में इतनी लड़कियां नहीं चिपकती जितनी dinesh karthik के साथ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप वाले साल में फॉर्म चिपक जाती है। कल भी कार्तिक द फिनिशर ने रिंकू और बाकी, अ, सभी खिलाड़ियों को वर्ल्ड कप में इंडिया की तरफ से फिनिशर बनने का जो सपना देख रहे हैं उन सब का ब्लड प्रेशर हाई करवा दिया। इस आग में थोड़ा सा घी rohit sharma ने भी डाला जब उन्होंने डीके की पारी की तारीफ करते हुए कहा वर्ल्ड कप खेलना, वर्ल्ड कप। रोहित भाई तो हौसला अफजाई करके निकल गए, लेकिन उनके इतना कहने भर से सोशल मीडिया पर तूफान आ गया। खैर, अगर कोई अच्छी बल्लेबाजी कर रहा है तो वर्ल्ड कप क्यों ना ले जाया जाए, बस वर्ल्ड कप जाकर के भी ऐसी ही फॉर्म दिखा दें dinesh karthik भैया जैसी उन्होंने कल दिखाई है। 23 में 53 बनाए, जिसकी वजह से बेंगलुरु 196 पहुंची, जो कि 220 के आसपास भी जा सकते थे अगर अपने बुमराह भाई पंजा ना मार दे। खैर, बुमराह तो मुंबई के लिए एकदम बोनस की तरह आए, और बोनस से याद आया आपको भी 2100 रुपए का बोनस मिलने वाला है। My11Circle app download करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। आज लखनऊ वर्सेस दिल्ली का मैच है, उससे पहले अगर आपने आज जो लिंक दिया है उससे क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करते हो तो आपके पहले deposit पर ही आपको 2100 रुपए का बोनस मिल जाएगा। ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए है और जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहीं से एक्टिवेट होगा, इसलिए जल्दी से करिएगा इस काम को, ठीक है। बाकी बड़े बड़े प्राइजेस तो हैं, वीडियो के एंड में आपको टीम बनाकर बताऊंगा आज के मैच की। फिलहाल बात करते हैं दूसरे इनिंग की। वानखेड़े का मैदान था, मुंबई का होम ग्राउंड था। सबसे बड़ी बात सामने वाली टीम बेंगलुरु की थी जिनकी गेंदबाजी कुटाई खाने के लिए मशहूर है। मुझे एक मिनट के लिए भी ये डाउट नहीं था कि ये टारगेट बनाने में मुंबई को कोई मुश्किल आएगी, लेकिन इतनी आसानी आएगी इसका भी अंदाजा नहीं था।
ईशान ने ऐसे खेलना शुरू किया जैसे उनका कॉन्ट्रैक्ट जय शाह ने नहीं, विराट कोहली ने छीना है। पावर प्ले में मुंबई ने बहत्तर रन बना लिए थे और आधे से ज्यादा गेम तभी खत्म हो गया था। चौंतीस गेंद में ईशान ने 69 बनाए, कप्तान rohit sharma ने भी रन ठीक ठाक बना लिए और सूर्य कुमार यादव, उफ भाई साहब, गर्दा उड़ा दिया भैया। कल सोशल मीडिया पर इनका कंपैरिजन रियान पराग के साथ हो रहा था, जहां पर कुछ लोगों का यह भी कहना था कि सूर्य भाऊ की जगह पराग को वर्ल्ड कप में ले जाना चाहिए। सूर्य कुमार यादव कल ऐसे लोगों को पकड़ पकड़ कर उनने जवाब दिया है। उनका एक एक छक्का लगा बेंगलुरु को था, लेकिन उनका दर्द उनकी टी ट्वेंटी कैलिबर को जज करने वालों को महसूस हुआ होगा। मात्र सत्रह में हाफ सेंचुरी लगाने के बाद उन्होंने ये दिखा दिया कि इस टूर्नामेंट के बेस्ट यादव वही हैं, मयंक और कुलदीप नहीं। जब वो ऐसा खेलते हैं तो 196 क्या 296 भी सेफ नहीं होता। नतीजा ये कि 93 गेंद में मुंबई ने 197 बना डाले और बेंगलुरु को मिल गई एक और करारी हार। आपके हिसाब से कौन रहा इस हार का जिम्मेदार? बेंगलुरु की तरफ से कमेंट करके जरूर बताइए। वैसे डिस्क्रिप्शन में भी जाइए, लिंक दिया उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो। और आज के मैच की ये रही टीम आपके स्क्रीन पर। मैंने भर भर के विकेट कीपर लिए हैं, ऋषभ पंत होंगे, केएल राहुल होंगे, डिकॉक होंगे, स्टब्स होंगे और पूरन होंगे। बैटिंग करवाऊंगा वार्नर और पृथ्वी शॉ भैया से, जबकि ऑलराउंडर होंगे अक्षर पटेल के साथ मार्कस स्टोइनिस। गेंदबाज मेरे हैं दोनों यादव बंधु, बोले तो कुलदीप और मयंक। आप भी अपनी टीम बनाना और जल्दी से My11Circle ऐप डाउनलोड करना, क्योंकि इक्कीस सौ रुपए फ्री में जीतने का जो सौदा है वो लिमिटेड टाइम का है। और याद रखना, this game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. बाकी चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करिएगा और जल्दी मिलते हैं एक और कड़क वीडियो के साथ यहीं पर। जय हिंद।
है।